प्लीज तेक अमोमेंट तो सुब्सक्राइब यूट्यूब आप्प तो नेवर मिस अनदर अपडेट बॉली तुबॉक्स फिल्म जीरो के फ्लॉप होनी के बाद केंखान शारुक ने अब तक कोई फिल्म साइन नहीं की मगर काटरीना कैफ के साथ ऐसा नहीं था उन्होंने अपनी फिल्म की रिलीज से पहले ही सलमान की फिल्म भारत को साइन कर लिया और अब इस फिल्म की रिलीज से पहले उन्होंने अक्षे कुमार के साथ सूर्य वंशी भी साइन कर ली पर आप गिंख खान भी अपने अगले फिल्म साइन करने के लिए हो रहे हैं तयार और इस बार भी उनकी लीरिंग लेडी होगी काट्रीना कैफ सूत्रों के अनुसार रोहिर शेटी और फरा खान कुंदर 1982 की आइकॉनिक फिल्म सत्ते पे सत्ता का रीमेक बनाना चाहते हैं और इस फिल्म के लिए उन्होंने शारुख खान और काट्रीना कैफ को चुना है और अगर सब सही रहा तो सत्ते पे सत्ता रीमेक में हमें शारुख और काट्रीना अमिता बच्चन और हेमा मालिनी की जगह लेते नजर आएंगे तो आप इस प्रोजेक्ट को लेकर कितने एक्साइटेड हैं यह हमें जरूर बताएं